नमस्कार दोस्तों, fitter GURUJI में आपका स्वागत है। हमारे बैच शून्य से शिखर में fitter थ्योरी द्वितीय वर्ष के पार्ट 11 में आज हम शक्ति संचरण व उनके तत्वों से संबंधित 35 मोस्ट क्वेश्चन करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सकें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति संचालन कितने प्रकार का होता है? जो पावर ट्रांसमिशन जिसे इंग्लिश में बोलते हैं शक्ति संचालन को, ये कितने प्रकार का होता है? फर्स्ट ऑप्शन है तीन प्रकार, चार प्रकार, पाँच प्रकार, दो प्रकार। तो जो हमारा शक्ति संचालन है वह तीन प्रकार का होता है। पावर ट्रांसमिशन, पावर को हम तीन तरह से एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेज सकते हैं, जिसमें पहला प्रकार हमारा आता है बेल्ट ड्राइव। सभी ने देखा होगा बेल्ट ड्राइव, बेल्ट के माध्यम से शक्ति को एक जगह से दूसरी जगह पर भेजना। दो नंबर आता है चेन ड्राइव, चेन के माध्यम से। तीन नंबर आता है गियर ड्राइव। ये शक्ति संचालन के तीन प्रकार होते हैं, बेल्ट ड्राइव, चेन ड्राइव तथा gear drive. Okay, next question है, निम्न में से गियर निर्माण की विधि कौन सी है? जो गियर ड्राइव होता है उसमें हम गियर का प्रयोग करते हैं, तो गियर निर्माण की कौन सी विधि है? गियर जो निर्माण करते हैं हम किसके द्वारा करते हैं, किस विधि के द्वारा करते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है कास्टिंग के द्वारा, बी है रोलिंग के द्वारा, सी है मशीनिंग द्वारा, डी है उपरोक्त सभी। तो ये जो तीनों विधि हैं, कास्टिंग, रोलिंग तथा मशीनिंग, इन तीनों विधियों के द्वारा ही गियर निर्माण किया जाता है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। इसके अलावा एक और विधि है जो मुख्य विधि है, उससे बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि बहुउत्पादन पर गियर निर्माण के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है। अगर मास प्रोडक्शन पर हमें गियर का निर्माण करना है तो कौन सी विधि का प्रयोग करेंगे हम? तो वो विधि है होबिंग विधि। याद रखना आपको, मास प्रोडक्शन पर होबिंग विधि से गियर का निर्माण किया जाता है। उसके अलावा कास्टिंग, रोलिंग तथा मशीनिंग के द्वारा भी गियर निर्माण किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बेल्ट पुल्ली के फेस के सेंटर से घूमती रहे, इसके लिए निम्न में से क्या किया जाता है? जो हमारी बेल्ट होती है वह पुल्ली के फेस के ऊपर घूमती रहे, इसके लिए क्या किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है क्राउनिंग, बी है क्रीपिंग, सी है ड्रेसिंग, डी है स्लिपिंग। अगर हमें बेल्ट को पुल्ली के फेस के ऊपर घुमाना है सेंटर में, तो हम पुल्ली की क्राउनिंग कर देते हैं। ये ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, क्राउनिंग। तो क्राउनिंग क्या होती है कि जैसे हमारी ये पुल्ली है कोई, ओके, जो ये उसका फेस है इसको बीच में से थोड़ा सा उठा हुआ बना देते हैं, उत्तल सतह बना देते हैं। ओके, बीच की सतह को उत्तल बना दिया जाता है जिसे पुल्ली की क्राउनिंग कहते हैं। इस क्राउनिंग के कारण बेल्ट है वो सेंटर में रहती है, स्लिप नहीं होती। इसके अलावा क्रीपिंग शब्द है एक, क्रीपिंग का अर्थ होता है जब बेल्ट ड्राइव के अंदर पुल्ली के ऊपर बेल्ट चलती है तो वो जो बेल्ट है थोड़ा दाएँ या बाएँ सरकते हैं उसको क्रीपिंग बोलते हैं। ड्रेसिंग होता है बेल्ट के ख़राब होने पर बेल्ट के तथा बार बार स्लिपिंग करने पर जो बेल्ट की मरम्मत की जाती है उसे ड्रेसिंग कहते हैं तथा पुल्ली के ऊपर से बेल्ट का उतरना वो स्लिपिंग कहलाता है। ओके, राइट आंसर हमारा क्राउनिंग होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दांतों के टॉप से पिच सर्कल तक की दूर सीधी दूरी को खालिस्तान कहते हैं। जो दांतों का टॉप है वहाँ से पिच सर्किल है उसके बीच की सीधी दूरी को क्या कहते हैं? जैसे डायग्राम बना देते हैं आपको, ये कोई गियर है हमारा, इसके दांतों का टॉप ये हो गया, ठीक है, फेस दांतों का, इसके पिच सर्किल, पिच सर्किल ये होता है बीच का सर्किल। ओके, दांतों के टॉप से पिच सर्किल तक के बीच की दूरी, ये जो दूरी होगी ये क्या कहलाएगी? ऑप्शन है डिडेंडम, बी है एडेंडम, सी है ए और बी दोनों, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो फेस से टॉप से पिच सर्किल के बीच की दूरी हमारी हमेशा एडेंडम कहलाती है। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, एडेंडम। ये जो दूरी होगी ये हमारी एडेंडम कहलाएगी तथा इसके नीचे की दूरी पिच सर्किल, ये जो पिच सर्किल और रूट सर्किल के बीच की दूरी सीधी डिडेंडम कहलाएगी तथा टॉप से लेके पिच सर्किल के बीच की दूरी एडेंडम कहलाएगी। दोनों ही मोस्ट क्वेश्चन है, याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, आमतौर पर गियर के दांतों का दबाव कोण होता है। जो गियर होते हैं उनके दांतों का दबाव कोण कितने डिग्री का होता है? वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, साढ़े चौदह डिग्री, पंद्रह डिग्री, बीस डिग्री, बाईस डिग्री। तो गियर के दांतों का दबाव कोण हमेशा बीस डिग्री का रखा जाता है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, बीस डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न चित्र में दिखाई गई गियरिंग का क्या कार्य है? एक गियरिंग का डायग्राम दिखाया हुआ है, इसका कार्य पूछा है कि क्या कार्य है। ए ऑप्शन है रोटरी मोशन से लीनियर मोशन प्राप्त करना, बी है दो शाफ्टों को समकोण पर घुमाना, सी है दो शाफ्टों को विपरीत दिशा में घुमाना, डी है दो शाफ्टों को एक दिशा में घुमाना। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन रोटरी मोशन से लीनियर मोशन में घुमाना। ये जो गियर है हमारा, ये है रेक वह है पिनियन गियर, रेक तथा पिनियन गियर। इसका कार्य होता है रोटरी मोशन से लीनियर मोशन में घुमाना, जिसमें ऊपर का ये जो भाग है ये तो हमारा पिनियन है और नीचे का जो फ्लैट भाग है ये हमारा रेक है। ये भी याद रखना, ऊपर का पिनियन है गोल वाला भाग और नीचे जो फ्लैट भाग है ये हमारा रेक है। इसका कार्य है रोटरी मोशन से लीनियर मोशन प्राप्त करना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गियर में पिच डायमीटर भाग दांतों की संख्या को कहते हैं। एक गियर है उसमें पिच डायमीटर भाग दांतों की संख्या को हम क्या कहते हैं? मोड्यूम, पिच, एडेंडम, डिडेंडम। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा मोड्यूम। मोड्यूम को एम से प्रदर्शित करते हैं। अगर हमें मोड्यूम प्राप्त करना हो तो पिच डायमीटर भाग दांतों की संख्या, दांतों की संख्या। ओके, ये हमारा सूत्र है। जैसे हमें मोड्यूम ज्ञात करना है, एक पिच डायमीटर 108 है सेंटीमीटर और दांतों की संख्या हमारी 36 है, तो इसका मोड्यूम कितना होगा? कटिंग करेंगे तीन हो जाएगा, इसका मोड्यूम हो जाएगा तीन। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, ये भी कई बार पूछा जा चुका है ISRO एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बेल्ट ड्रेसिंग के लिए प्रयोग किया जाता है। जो बेल्ट की हम ड्रेसिंग करते हैं उसको स्लिपिंग से बचाने के लिए ड्रेसिंग की जाती है, तो उसका किसका प्रयोग करते हैं ड्रेसिंग करने के लिए? ऑप्शन हमारे पास तारकोल, रेजिन, बेकेलाइट, रबड़। तो ड्रेसिंग के लिए हम बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, रेजिन। रेजिन का प्रयोग करते हैं। और ड्रेसिंग क्यों कहते हैं हमें? बेल्ट ड्राइव को स्लिपिंग से बचाने के लिए ड्रेसिंग करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बेल्ट स्लिप में बेल्ट में टेंशन खालिस्तान होती है। अगर बेल्ट स्लिप कर रही है तो बेल्ट में टेंशन होगी, कितनी होगी? अधिक होगी, मध्यम होगी, एक समान होगी, कम होगी। बेल्ट हमेशा तभी स्लिप करती है जब बेल्ट के अंदर टेंशन कम हो। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, कम। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जोकी स्प्रोकेट का प्रयोग किया जाता है। जो जोकी स्प्रोकेट स्प्रोकेट का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है फ्लैट बेल्ट को टेंशन में लाने के लिए, वी बेल्ट को टेंशन में लाने के लिए, चैन को टेंशन में लाने के लिए, डी उपरोक्त सभी। तो स्प्रोकेट क्या होता है? जो हम चैन ड्राइव होता है हमारा, उसके अंदर चैन को चलाने के लिए जो ये गोल पहिया होता है गियर जैसा, इसे स्प्रोकेट बोलते हैं, जिसके ऊपर हमारी चैन चढ़ती है। ओके, इसे स्प्रोकेट बोला जाता है। तो पूछ रहा है कि जोकी स्प्रोकेट का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? तो जोकी स्प्रोकेट का प्रयोग हम चैन को टेंशन में लाने के लिए कहते हैं। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, चैन को टेंशन में लाने के लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से किस क्लच का प्रयोग ऑटोमोबाइल में किया जाता है?
क्लच के अलग अलग प्रकार होते हैं, तो ये पूछा कि ऑटोमोबाइल के अंदर किस प्रकार के क्लच का प्रयोग किया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है multi plate clutch, single plate clutch, C है एयर क्लच, डी है ओवर राइडिंग क्लच। तो हम ऑटोमोबाइल के अंदर हमेशा सिंगल प्लेट क्लच का प्रयोग करते हैं। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, सिंगल प्लेट क्लच। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कपलिंग द्वारा दो शाफ्टों को खाली स्थान जोड़ा या अलग किया जाता है। जो कपलिंग होती है, कपलिंग का प्रयोग है दो शाफ्टों को आपस में जोड़ना। ओके, जो दो छोटी शाफ्टें होती हैं उनको जोड़ के हम लंबी कर सकते हैं शाफ्टों को, तो उनको जोड़ा या अलग किया जाता है। घूमती हुई अवस्था में, स्थिर अवस्था में, ए वह बी दोनों स्लाइडिंग अवस्था में। तो हमेशा दो शाफ्टों को अगर कपलिंग के माध्यम से जोड़ रहे हैं या अलग कर रहे हैं तो हम वो करेंगे स्थिर अवस्था में। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, स्थिर अवस्था में ही कपलिंग के द्वारा शाफ्टों को जोड़ा वह अलग किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, फ्लैट बेल्ट का साइज लिया जाता है। जो फ्लैट बेल्ट होती है हमारा, उसका साइज कहाँ से लिया जाता है? लंबाई से, चौड़ाई से, लंबाई गुणा चौड़ाई से, चौड़ाई गुणा बेल्ट के क्रॉस सेक्शन से। तो हमेशा फ्लैट बेल्ट ड्राइव का साइज चौड़ाई गुणा बेल्ट के क्रॉस सेक्शन, डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, चौड़ाई गुणा बेल्ट के क्रॉस सेक्शन से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वी बेल्ट का कोण होता है। जो वी बेल्ट होती है हमारा ही, उसका कोण कितने डिग्री का होता है? वी बेल्ट की आकृति ये हो जाती है हमारी, ये वी बेल्ट है, इसका कोण कितने डिग्री का होता है? तो इसका कोण हमेशा 40 डिग्री का होता है। ये ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, 40 डिग्री। एक तो वी बेल्ट से कोण से क्वेश्चन पूछा जाता है कि कोण कितने डिग्री का, जो ये है 40 डिग्री का। एक मोस्ट क्वेश्चन है कि वी बेल्ट का क्रॉस सेक्शन कैसा होता है। जैसे फ्लैट बेल्ट बताई थी आपको, ये फ्लैट बेल्ट हो गई, इसका क्रॉस सेक्शन आयताकार हो जाएगा, ठीक है। वैसे ये वी बेल्ट है, इसका क्रॉस सेक्शन कैसा होगा? समलंब आकार का। ओके, समलंब आकृति होती है इसकी। तो ये दोनों क्वेश्चन याद रखने हैं आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी बेल्ट निम्न द्वारा दर्शाई जाती हैं। जो वी बेल्ट होती हैं उनको किन के द्वारा दर्शाया जाता है? ए बी सी डी के द्वारा, ई एफ जी एच अक्षरों के द्वारा, ए एच पी डब्ल्यू अक्षरों के द्वारा, एल एम एन ओ अक्षरों के द्वारा। तो वी बेल्ट ड्राइव को हमेशा ए बी सी डी अक्षरों के द्वारा दर्शाया जाता है। ये ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, ए बी सी डी अक्षरों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, फ्लैट बेल्ट को जोड़ने के लिए निम्न में से किस साधन का प्रयोग किया जाता है? जो फ्लैट बेल्ट होती है अगर वो टूट गई है किसी कारणवश, तो उसको जोड़ने के लिए हम किस साधन का प्रयोग करेंगे? ऑप्शन हमारे पास रिवेटिंग के द्वारा, नट बोल्ट के द्वारा, धातुओं के फास्टनर के द्वारा, उपरोक्त सभी। तो फ्लैट बेल्ट को हम जोड़ने के लिए रिवेटिंग, नट बोल्ट वह धातुओं के फास्टनर, तीनों का प्रयोग करते हैं। हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, चेन ड्राइव में, चेन ड्राइव में स्लिपिंग नहीं होती है, क्रीपिंग नहीं होती है, क्राउनिंग नहीं होती है, उपरोक्त ए और बी दोनों। तो चेन ड्राइव के अंदर स्लिपिंग भी नहीं होती है तथा क्रीपिंग भी नहीं होती है। स्लिपिंग व क्रीपिंग कौन भी नहीं होती है, क्राउनिंग भी नहीं होती है। ओके, तो हमारा डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ए वह बी दोनों, स्लिपिंग और क्राउनिंग दोनों ही नहीं होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, चेन ड्राइव में दोनों शाफ्टों के मध्य की दूरी कम से कम चेन के पिच की होनी चाहिए। जो चेन ड्राइव होती है, शक्ति संचरण का एक प्रकार है चेन ड्राइव, उसमें जो दो शाफ्टें होती हैं उनके मध्य की दूरी कम से कम चेन के पिच की कितनी होनी चाहिए। जैसे चेन ड्राइव में दो शाफ्ट है हमारी, एक शाफ्ट ये है और एक ये है, इनके ऊपर स्प्रोकेट लगे हुए हैं। ओके, और ये चेन डली हुई है इनके बीच में। जो इनमें चेन की पिच है, पिच क्या होती है, दो दांतों के बीच की दूरी पिच। ओके, तो कम से कम कितनी होनी चाहिए वो दोनों शाफ्टों के बीच की दूरी, तो वो पिच की 40 गुना, डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, पिच का 40 गुना होना चाहिए। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, याद रखना है, पिच की 40 गुना तक होनी चाहिए कम से कम। नेक्स्ट है, निम्न में से किस पुल्ली को शाफ्ट पर कहीं भी आसानी से फिट किया जा सकता है? वह कौन सी पुल्ली है जिसे शाफ्ट पर आसानी से कहीं पर भी फिट किया जा सकता है? ए ऑप्शन हमारे पास solid pulley, V groove pulley, split pulley, fast pulley. तो शाफ्ट पर आसानी से कहीं पर भी हम स्प्लिट पुल्ली को फिट कर सकते हैं। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, स्प्लिट पुल्ली, क्योंकि जो स्प्लिट पुल्ली होती है वो दो भागों को जोड़कर हमेशा बनाई जाती है। ओके, ये दो भाग हो जाएंगे इसके, तो दो भागों को जोड़कर बनाई जाती है, तो इन्हें खोलकर कहीं पर भी आसानी से फिट कर सकते हैं नट बोल्ट के द्वारा। ओके, डी सी ऑप्शन हमारा राइट होगा, स्प्लिट पुल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सॉलिड पुल्ली अधिकतम किस व्यास तक होती है? जो सॉलिड पुल्ली होती है, साधारण पुल्ली बोलते हैं जिसे, उसका अधिकतम व्यास कितना होता है? वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, ये कास्ट आयरन की बनाई जाती है, ये भी याद रखना है सॉलिड पुल्ली को। तो इसका अधिकतम व्यास कितना होता है? 200 एम एम, ढाई सौ एम एम, तीन सौ एम एम या पाँच सौ एम एम। तो जो सॉलिड पुल्ली है उसका अधिकतम व्यास 300 एम एम होता है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, 300 एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यतः पुल्ली निम्न में से किस धातु की बनी होती हैं? जो पुलियां हैं वह मुख्यतः किस धातु की बनाई जाती हैं? Mild steel, wrought iron, alloy steel, grey cast iron.
मुख्यतः पुलियों को ग्रे कास्ट आयरन से बनाया जाता है। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, grey cast iron. Okay, next question हमारा, निम्न में से किस ड्राइव में पावर की हानि शून्य के बराबर होती है? वह कौन सा ड्राइव का प्रकार है जिसके अंदर पावर की हानि हमारी शून्य के बराबर होती है, मतलब कि पावर की हानि होती नहीं है उस ड्राइव के अंदर। तो ड्राइव हमारे तीन प्रकार के बताइए बताए थे, बेल्ट ड्राइव, चेन ड्राइव तथा गियर ड्राइव। तो कौन सा ड्राइव है जिसके अंदर हानि नहीं होती पावर की? तो पावर की हानि हमेशा गियर ड्राइव के अंदर नहीं होती। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, गियर ड्राइव, जिसे हम पॉजिटिव ड्राइव कहा जाता है। तो क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि पॉजिटिव ड्राइव होता है तो गियर ड्राइव पॉजिटिव ड्राइव होता है क्योंकि इसके अंदर पावर की हानि नहीं होती। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस ड्राइव में सबसे अधिक पावर की हानि होती है? इसके विपरीत क्वेश्चन पूछ लिया, सबसे कम पावर की हानि तो हमारे गियर ड्राइव के अंदर होती है जो पॉजिटिव ड्राइव कहलाता है। तो सबसे अधिक हानि किस ड्राइव के अंदर होती है पूछ लिया है। Flat belt drive, V belt drive, chain drive, gear drive. तो सबसे अधिक हानि पावर की हो जाती है हमारी फ्लैट बेल्ट ड्राइव के अंदर। ए ऑप्शन राइट हो जाएगा हमारा फ्लैट बेल्ट ड्राइव, जो नेगेटिव ड्राइव है। ओके, गियर ड्राइव में सबसे कम होती है जो पॉजिटिव ड्राइव है, वो सबसे अधिक होती है फ्लैट बेल्ट ड्राइव में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, शक्ति संचालन के लिए फ्लैट बेल्ट वह वी बेल्ट का प्रयोग किया जाता है जो निम्न की बनी होती है। अगर हम शक्ति संचालन में फ्लैट बेल्ट वह वी बेल्ट का प्रयोग करते हैं जो किसकी बनी होती है पूछा हुआ क्वेश्चन, चमड़े की, रबड़ की, कैनवास का रबड़, नायलॉन वह प्लास्टिक। तो हमारी फ्लैट बेल्ट वह वी बेल्ट होती है वो कैनवास का रबड़ की बनी होती है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति संचालन में ओपन बेल्ट ड्राइव का प्रयोग निम्न के लिए किया जाता है। जो शक्ति संचालन है उसमें बेल्ट ड्राइव का एक प्रकार होता है ओपन बेल्ट ड्राइव। ठीक है, ये तीन प्रकार के हो जाते हैं, open belt drive, cross belt drive और समकोण बेल्ट ड्राइव। ठीक है, तो ओपन बेल्ट ड्राइव का प्रयोग किया जाता है, कहाँ पर किया जाता है? समकोण पर घुमाने के लिए, दो समांतर शाफ्टों को एक दिशा में घुमाने के लिए, किसी भी कोण पर घुमाने के लिए, दो समांतर शाफ्टों को विपरीत दिशा में घुमाने के लिए। तो ओपन बेल्ट ड्राइव होता क्या है, पहले तो वो डायग्राम के द्वारा हम समझ लेते हैं। जैसे एक तो हमारी ये हो गई पुल्ली, एक पुल्ली ये हो गई हमारी, और इनके ऊपर यहाँ से बेल्ट घुमा दिया हमने, तो ये ओपन बेल्ट ड्राइव है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, दोनों बेल्टें एक ही दिशा में घूमेगी, समान दिशा में घूमेगी दोनों, ये जो है पुल्ली हमारी समान दिशा में घूमेगी ओपन बेल्ट ड्राइव में। ठीक है, तो अब देखते हैं हम ऑप्शन, समकोण पर घुमाने के लिए, दो समांतर शाफ्टों को एक दिशा में घुमाने के लिए, बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। दो समांतर शाफ्टों को एक दिशा में घुमाने के लिए हम ओपन बेल्ट ड्राइव का प्रयोग करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति संचालन में ड्राइव शाफ्ट से ड्रिवन शाफ्ट को विपरीत दिशा में घुमाने के लिए निम्न का प्रयोग किया जाता है। उसके विपरीत क्वेश्चन आ गया है बिल्कुल कि शक्ति संचालन के अंदर, एक मिनट, शक्ति संचालन के अंदर ड्राइवर शाफ्ट और ड्रिवन शाफ्ट, ड्राइवर शाफ्ट जैसे हमारी ये हो गई और ड्रिवन शाफ्ट ये हो गई, इनमें दोनों को विपरीत दिशा में घुमाने के लिए हम किस ड्राइव का प्रयोग करेंगे। ये हमारी बेल्ट हो गई। ओके, अब हमारी जो ये जो पुल्ली घूमेंगी या शाफ्ट घूमेंगी ये विपरीत दिशा में घूमेंगी, तो यहाँ पर किस ड्राइव का प्रयोग किया जाता है? ओपन बेल्ट ड्राइव का, क्रॉस बेल्ट ड्राइव का, संयुक्त ड्राइव का, ए व बी दोनों। तो ये जो हमारा ड्राइव का प्रकार है ये क्रॉस ड्राइव है, क्रॉस में बेल्ट हो रही है, देखो क्रॉस में आपस में बेल्ट है, तो एक क्रॉस ड्राइव है, यहाँ पर शाफ्टें विपरीत दिशा में घूमेगी, तो हमारा बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, क्रॉस बेल्ट ड्राइव। अगर विपरीत दिशा में घुमाना है हमें पुल्ली व शाफ्ट को तो क्रॉस बेल्ट ड्राइव, तथा समान दिशा में घुमाना है <coughs> सॉरी समान दिशा में घुमाना है तो open belt drive. Next question हमारा, जोकी पुल्ली ड्राइव का प्रयोग किया जाता है। जो जोकी पुल्ली ड्राइव का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? स्पर्श की चाप बढ़ाने के लिए, बेल्ट को तनाव में लाने के लिए, सी है ड्राइव पुल्ली की दिशा बदलने के लिए, डी है उपरोक्त ए व बी दोनों। तो जो जोकी पुल्ली ड्राइव है उसका प्रयोग हमें स्पर्श की चाप बढ़ाने वह बेल्ट को तनाव में लाने के लिए कहते हैं। ए वह बी दोनों हमारे राइट हो जाएंगे, डी ऑप्शन राइट हमारा, स्पर्श की चाप बढ़ाने वह बेल्ट को तनाव में लाने के लिए। तो ये जोकी ड्राइव होता क्या है, जैसे एक ड्राइवर शाफ्ट वह ड्रिवन शाफ्ट हो गई, यहाँ पर हमने बेल्ट लगा दिया, यहाँ पर स्पर्श की चाप कम है तथा बेल्ट में तनाव कम है, तो इनमें तनाव लाने के लिए हम यहाँ पर एक छोटी पुल्ली लगा देंगे। ओके, उसको यहाँ से जोड़ देंगे, तो अब ये पुल्ली दबाव घेरेगी बेल्ट के ऊपर, जिससे बेल्ट का तनाव बढ़ेगा तथा स्पर्श का चाप बढ़ेगा। ठीक है, जिसे जोकी पुल्ली कहा जाता है। ये जोकी पुल्ली हो गई हमारी। आशा करता हूँ आपको समझ आ रहा होगा। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओपन बेल्ट ड्राइव में जब बेल्ट अधिक ढीली घूम रही हो तो वहाँ पर, अगर ओपन बेल्ट ड्राइव है और वहाँ पर बेल्ट ढीली घूम रही है, बेल्ट में तनाव नहीं है, स्पर्श का चाप कम है, कहने का अर्थ है कि स्पर्श का चाप कम है तथा तनाव नहीं है, तो बेल्ट अधिक ढीली घूमती है, तो ढीली घूम रही है तो वहाँ पर ये ऑप्शन है हमारे पास, क्रॉस बेल्ट ड्राइव का प्रयोग करेंगे, जोकी पुली ड्राइव का प्रयोग करेंगे, ल्यूज पुली का प्रयोग करेंगे, फास्ट पुली का प्रयोग करेंगे। तो अगर हमारा ओपन बेल्ट ड्राइव के अंदर पुली के ऊपर बेल्ट ढिल्ली घूम रही है तो हम जोकी पुली ड्राइव का प्रयोग करेंगे। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, जोकी पुली ड्राइव का प्रयोग करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कास्ट आयरन के सप्पर गियर के दांते टूट जाते हैं तो निम्न में से किस विधि द्वारा रिपेयर किया जा सकता है? अगर कास्ट आयरन का कोई सपर गियर है, उसके दांत टूट गए हैं तो हम किस विधि के द्वारा उसे रिपेयर करेंगे? फर्स्ट ऑप्शन है डवटेल फिटिंग के द्वारा, बी है स्टड के द्वारा, सी है रिवेटिंग के द्वारा, डी है उपरोक्त सभी। तो हम सपर गियर के दांतों को डवटेल फिटिंग द्वारा, स्टड द्वारा तथा रिवेटिंग द्वारा तीनों विधियों से सही कर सकते हैं। डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस धातु के बने गियरों के दांते टूटने की संभावनाएं नहीं होती? वह कौन सी धातु के गियर है जिनके दांते टूटने की संभावनाएं नहीं रहती? Cast iron, alloy steel, gun metal, carbon steel. तो जो गन मेटल के जो हमारे गियर बने होते हैं उनके दांते टूटने की संभावनाएं कम रहती है। तो सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, गन मेटल। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से किस साधन का प्रयोग कम दूरी के शक्ति संचालन के लिए किया जाता है? अगर हमें शक्ति का संचालन कम दूरी पर करना है तो हम किस साधन का प्रयोग करेंगे? फ्लैट बेल्ट का, चैन का, गियर का, रेक और पिनियन का। तो कम दूरी के लिए हम हमेशा गियर ड्राइव का प्रयोग करेंगे। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, गियर ड्राइव। अगर अधिक दूरी की बात हो तो वहाँ पर हम फ्लैट ड्राइव का प्रयोग करते हैं तथा कम दूरी में गियर ड्राइव का। ओके, नेक्स्ट है, चैन ड्राइव में दो शाफ्टों के बीच की दूरी चैन के पिच से खाली स्थान होनी चाहिए। तो ये पहले भी बता चुके हैं हम आपको, चैन के पिच की 40 गुनी होनी चाहिए। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, 40 गुनी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से किस ड्राइव में स्लिप और क्लिप नहीं होती? वह कौन सा ड्राइव का प्रकार है जिसके अंदर स्लिप और क्लिप नहीं होती? Flat belt drive, V belt drive, chain drive, round belt drive. तो चैन ड्राइव एक ऐसा ड्राइव है जिसके अंदर स्लिपिंग वह क्रिपिंग नहीं होती। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, चैन ड्राइव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चैन का प्रयोग निम्न में से किसके साथ किया जाता है? जो चैन होती है, चैन ड्राइव के अंदर प्रयोग करते हैं हम, उसका प्रयोग किसके साथ करते हैं? तो सपर गियर के साथ, स्प्लाइस के साथ, स्प्रोकेट्स के साथ, डी है उपरोक्त सभी। तो चैन ड्राइव का प्रयोग हम स्प्रोकेट के साथ करते हैं। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, स्प्रोकेट्स, जिसका डायग्राम हम पहले भी बना के बता चुके हैं, आपको दोबारा बनाते हैं। ये जिस प्रकार का ये पहिया होता है जिसके ऊपर चैन चढ़ती है हमारी, वो स्प्रोकेट्स कहलाता है। ओके, तो सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, स्प्रोकेट्स। इस प्रकार हमारे 35 क्वेश्चन पूरे होते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।